अब लोगों के लिए लेकर आई हूं खंड़ाई की रेसिपी अच्छा जिसके लिए है एक पाउ बेसन और बेसन को अची तरीके से छान लेया है ठीक है अब मैंने लिया है दो गिलास भर के पानी इसमें मैं नमक एड करूँगी हस्बेजाय का पिसी विलाल मिर्च एड करू अब इसको इतना पकाना है कि एक गिलास रह जाए फिर मैं आपको नेक्स स्टैप बताती है ठीक है अच्छा फ्रेंड्स देखें मैंने दो ग्लास जो पानी लिया था अब वो एक गिलास रह गया इतना मैंने इसको पकाया अब मैं इसमें बेसन डालूँगी और खुब स्मूज सी एक शकल उत्यार कर ले और ये पतीली को छोड़ दे अच्छा देखें इसको दो से तीन मिनटी मैंने खुब चलाया है तो इसकी ये शकल हो गई है अराउन इसको फाइफ तो टैं मिलिट साब चलाएंगे ना तो ये स्मूज सी इसकी शकल हो जाएगी ना इसको अच्छी तरीके से जम जाएगा अब मैं इसको 10 मिनट के लिए ठंडा करने रखूंगी तिर मैं इसको कटिंग करके आप लोगों को दिखाती हूं अच्छा फ्रेंट्स देखें ये हमारी अच्छी तरीके से जम गई दिया और हमने इसको कट कर लिया और इस तरह की शकल हो गई है ठीक है अच्छा फ्रेंट्स देखें अब हमने इसको अच्छी तरीके से पहले भूल लेंगे ठीक है इसमें फिर स्पाइस आइड करेंगे स्पाइस आप लोग देख लीजे नमक लिया हस्बे जाएका एक खाने का चमच भर के हमने लिया पिसीवी लाल मिट्ष आदा चमच गरम मसाला और आदा ही चमच हल दिये यह दाल के खुब अच्छी तरीके से इसकी बुनाई करेंगे इसको अच्छी तरीके से बुनाई करेंगे तेल उपर आजाए देन फिर हम इसमें यह खंड़ाई एड़ कर देंगे बेसन की जो हमने बनाई है अच्छा फ्रेंड्स अब देखें सालन हमारा खुब अच्छी तरीके से भुन गया था फिर मैंने इसमें एक ग्लस भर के पारी डाला नेक्स मैंने इसमें खंड़िया डाल दी बेसन की जीक है अब इसको इतना पकाएं उबाल आने तक अब इसको रखें फिर इसके बाद अच्छा बस हम आये इसके बेसन की खंड़िया इसमें डालने के बाद पांस से दस मिनट पकाना है बस हमारा अच्छी तरीके से तूटनी जाए नहीं चाहिए सालन एक जान हो जानी चाहिए जैन हम चूला पन कर लेंगे फिर अरा धनिया हरे मिट के साथ इसे गानिश करें देखें फ्रेंड्स हमारी खंड़िया रेडी है और बहुत लजीज लग रही है उसका माशाला कलर देखें बहुत जादा अच्छा है प्लीज मेरी इस रेसिपी को ट्राइ करेगा और बताएगा कैसे लगी मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर देए अलाफेस चानो अप्लीज मेरे गलाफे प्लाफेस रेखेसा हमारा क darum मिरे को टwno सक्त कर देखेसे और रिकी कर देखे़ लगा धर बता है